पुरा जेगी की समों से मैं डॉक्टर ट्रदीब गम्रे आज आपको फॉसील यानि जिवाश्मी वनस्पतियों का अध्यन कैसे करते हैं और उनके तने से यानि स्टेम से स्लाइट तैयर करने का क्या तकनिक है इस बारे में बताऊँगा तो सबसे पहले हमी जान लेते हैं कि फॉसील यानि जिवाश्मक क्या है कोई भी जीव जो मिट्टी के नीचे दब जाता है और जमीन के नीचे प्राक्रोतित प्रक्रिया के कारण वो धीरे धीरे पत्थर में परिवर्तित हो जाता है उसे जिवाश्मक कहते है जो कि प्राचि यानि आंत्रीक अद्धेनितु सेक्षन यानि पतली स्लाइस लिना आवश्यक है। इसलिए ग्राउंद थिन सेक्षन मेथड एंड ट्रांसफर टेक्निक का उप्योग करेंगे। यहां एक शक्ति चली एटोमेटिक रॉक कटिंग मशीन है। इस गोलाकार ब्लेट की किनारों म हिरे की पाउडर लगी हुई है जिसके करण पत्धर काटा जाता है और लगभग एक मिलीमेटर थीन सेक्षन लिया जाता है यह एक क्रॉस соक्षन लिया है। इस सेक्षन की एक बाजू विभिन्ने ग्रेट के इमरी पाउडर की सहायता से grinding machine पर समान रूप से plane करना है बाद में polish की हुई बाजू Canada Balsam Natural से काज की slide पर fix करना है और section की दूसरी बाजू समान रूप से plane करना है जब तक कि वह section अच्छी तरह से पारदरशिन नहीं हो जाता इस section को काज की plate पर पानी के साथ Zero Grade Emery Powder से इतना पत्मला करना है की विशिष्ट अंतरीक गुन स्पुष्ट दिकाई दे उसी बीच समय समय पर मायक्रोसकोप में निरिक्षन भी करना है अंत में slide को थोड़ा सा गर्म करके section जहली निकुत पेट्री प्लेट में साफ करना है और योग्या आकार के glass light पर transparent का इंडरा बलसम लेकर mound करके उस पर cover slip रखना है लगबग एक सप्ताव तक slide को नियूंतम तापमान में सुकने के लिए hot plate पे रखना है जब हम slide का मायक्रोसकोप के नीचे अध्यन करें तो छोटे जोटे dots दिखाई देंगे जिने vascular bundle या समवणी bundle करते हैं इसमें जलवाहिनी और अन्नवाहिनी दिखाई देंगी सेक्षन के बाहिय और अंतरिक विशिश गून के साथ उसकी पहचान कूल जाती और प्रजातियों के स्तर पर करना संभव हो सकता है जिवाश्मी ये वनस्पती के प्राप्त डेटा के अध्येन से पुरा मोसम, पुरा प्रस्थि और पुरा भोगलिक सिती और जयवीक उत्कान के आधी के बारे में जानकारी मिलती है अतित काल के वनस्पति के अध्यान और विपुल होने वाले पेड जैसे वनस्पतियों की प्राचिन्था का पता अगरने येवां पुरा निमार में जिवाज अक्ष्मी वनस्पतियों की भूमिका आगम है